हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल tricky food में एक बार फिर से स्वागत है। चलिए आज lauki ki berfi बनाते हैं। lauki ki berfi banana बहुत ही आसान है और ये आसानी से बन भी जाती है, लेकिन आज हम कुकर में बनाते हैं और कुकर में बहुत जल्दी बन जाती है। चलिए बनाना शुरू करते हैं और नोट करते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। और अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और उसके बगल में जो घंटा है उसको ज़रूर रंग दीजिएगा। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर करें। बादाम सात से आठ, काजू एक चम्मच, इलायची पाँच से छः, घी दो टेबल स्पून, चीनी 250 ग्राम, लौकी डेढ़ किलो, इसको छील लिया है और इसको कद्दूकस कर लेंगे और इसके जो बीज का भाग है उसको हटा देंगे क्योंकि इसमें बीज होते हैं। और खोया ये लगभग 250 ग्राम है जिसको मैंने पहले ही कद्दूकस कर लिया है। चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। अब लौकी को काट लेते हैं। जिस लौकी के जो बीज हैं वो अगर सॉफ्ट हों तो ज़रूरी नहीं कि आप उसके बीज को हटाएं, आप बीज सहित उसको कद्दूकस कर लीजिए। चलिए अब इसको कद्दूकस कर लेते हैं। अब सारी लौकी कद्दूकस कर लिए। चलिए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। अब गैस की फ्लेम को ऑन कर लेते हैं और इसमें एक चम्मच घी ऐड कर देते हैं और लौकी को अच्छी तरीके से निचोड़ कर इसका बिल्कुल पानी निचोड़ लीजिएगा और इसे कुकर में डाल दीजिएगा। अगर कुकर बड़ा है और लौकी कम है तो लौकी तले में जल भी सकती है। अब इसको चला लेते हैं। अब इसमें चीनी ऐड कर देंगे। अच्छा, मैंने चीनी इसलिए पहले ऐड की है ताकि चीनी भी जो है पानी छोड़ सके और नीचे लौकी लगे नहीं। चलिए अब इसका जो है ढक्कन बंद कर देते हैं और इसको दो सीटी आने तक पका लेते हैं। लौकी अच्छी तरीके से कुक हो जाएगी। चलिए अब कुकर का ढक्कन खोलकर चेक करते हैं कि लौकी कैसी कुक हुई है। लौकी अच्छी तरीके से कुक हो गई है। अब इसकी गैस की फ्लेम को ऑन कर देते हैं और फुल फ्लेम पर लौकी में बचे हुए पानी को भी जला लेते हैं। गैस की फ्लेम को हाई रखें, इससे लौकी का पानी जल्दी से जल जाएगा। और इसे लगातार चलाते भी रहें। देखिएगा अभी भी पानी है इसमें। इसी तरीके दबाकर चेक कर लेते हैं। अब पानी लगभग जल चुका है लौकी में। देखिएगा अब पानी बिल्कुल नहीं है। बस इसी तरीके से दबाकर चेक कर लिया ना।
अब इसमें इलायची दाना डाल देते हैं। आप चाहें तो पिसी हुई इलायची भी इसमें ऐड कर सकते हैं और इलायची ऑप्शनल भी है। चलिए अब गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। पानी भी बिल्कुल नहीं है इसमें। लौकी भी अच्छी तरीके से कुक हो गई है। अब इसमें खोया मिलाएंगे। अब इसमें खोया ऐड कर देते हैं। मैंने गैस की फ्लेम बंद करने के बाद खोया ऐड किया है। अगर आप उससे पहले भी ऐड कर लेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन गैस की फ्लेम बंद करने के बाद खोए में थोड़ा सा दाना रह जाता है जो बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। बस इसको चला लीजिए, अच्छी तरीके से मिला लें इसको। आप इसमें चीनी की मात्रा बढ़ा घटा भी सकते हैं। गांव में मिठाई का मतलब मीठा, वो लोग तो इसमें लगभग इसकी दूनी, हो सकता है इसके तीन गुनी भी चीनी मिला लेते हैं। वो मीठा बहुत पसंद करते हैं। अब एक प्लेट में घी लगा लेते हैं चारों तरफ अच्छी तरह से। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी लगा सकते हैं और आप कोई भी गहरा बर्तन ले सकते हैं। अब इसमें lauki ki berfi निकाल लेते हैं और इसको चम्मच की सहायता से या हाथों की सहायता से चारों तरफ फैला लेते हैं। इसको अच्छी तरीके से फैला लीजिएगा। ज़्यादा चीनी मिलाने से बहुत अच्छी सॉलिड हो जाती है और कम चीनी मिलाने से थोड़ी सॉफ्ट रहती है। अब ये अच्छी तरीके से चारों तरफ फैल चुकी है। अब इस पर ड्राई फ्रूट डाल लेते हैं। आप इसमें पिस्ता भी यूज़ कर सकते हैं, काजू बादाम कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको चम्मच की सहायता से दाब देते हैं। इसी तरीके से इसको अच्छी तरीके से दाब देते हैं ताकि काजू बादाम इसके अंदर चला जाए। अब इसको चाकू की सहायता से या पिज्ज़ा कटर की सहायता से जैसी भी आकृति में आप काटना चाहें उस आकृति में काट लीजिएगा। इसको ठंडा आप काटिएगा या इसको आप जैसे ही आप इसमें काजू लगा दें उसके बाद भी आप इसे कट करके रख सकते हैं। मैंने ये चौकोर पीस में काटा है, बहुत ही सॉफ्ट बनी हुई है। चलिए चेक करते हैं, देखिए कितनी सॉफ्ट है। इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। अगर यह recipe पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमें कमेंट में बताएं कि यह recipe कैसी लगी। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और सब्सक्राइब करते समय घंटे को ज़रूर रंग दें ताकि नई नई recipe आप तक सबसे पहले पहुंच सके।